हालो फ्रेंट्स देखिए आज हमारे हां बाठी चोखा बनने जा रहा है तो यह उसकी दिवस्ता है देखिए यह मेरे बैंगन है यह दो आलू डालेंगे पांच साथ चोटे बैंगन है और एक बड़ा भी है यह सब मिला के बनाएंगे हम और यह हो गया एक पोटी लहसुन य चारपाश मीर्चे यह हो गया मैनेव्ग और यह देखिये यह मेरा सथाफ्व हो गया यह भरने के लिए हैं ऊठी हो जड़ावाइन कतर अपर बांहें ऑगा बदार हैं ज्चन्हार बांहें झाटरे नमक इसमें हम डालेंगे लहसुन कटा हुआ मीर्चा कटा हुआ और थोड़ा से गरब मसाला थोड़ा से नीबू और थोड़ा से भूना जीए यह और हल्दी इसको तायर करते हैं भी तब आपको दिखाते तब तक इसको बोईल करते गर जलाते और यह बोईल हो जाएगा इसे बा हेदि बारी बारीक से प्याज है ये Virgin लहसुन है और हम यह फ्राव लहसुन है। यह चोष्फा के लिए तैयार हो गया है। हम उस्के फॉख झातां है मैंने मिक्स नहीं किसा नहीं है। मैंने टमाटर चील लिया है और यह भैंगन चील लिया है आलू अभी गरम है तो अलग रखा हुआ है यह ज्यादा गरम है इसलिए को मिक्स नहीं कर पा रहे हैं को फ़र ठंड़ा हो जाता तो इसको मिक्स करते हैं तो यह चोखा बन जाएगी यह सारा आइटिम इसमें डाल द जाल दिया है और इसका नमक नमक बहुत टेस्टी है यह देखिए यह कितना बढ़िया बनके त्यार हुआ इसमें बाद में पूरा यह बन जाता है इसमें एक चम्मच मस्टर्ड डाइल डाले तेल की ही स्वाद अच्छा लगता चोखा में भी तेल पड़ेगा दो चम्मच आरम नहीं डालते हैं हम लोग आप लोग कैसा डालते हैं बताईएगा यह देखिए मेरा कितना टेस्टी तैयार हुआ यह जैसे लग रहा है बेसल वाला लड्डू बनता है रिलकुल वैसा हुआ है यह सत्तू असले मार्केट कहें बहुत महीन है और आपके देखिए मान ल देलता है तो चना भून लीजिए भून के उसको मिक्सिम पीस लीजिए मतलब मस्त्रड आयल इसमें इतना डाली है कि यह देखिए यह लड्डू बन जाए इसकी यह पहचान है इससे ज्यादा तेल मत डालिएगा यह देखिए मेरा लड्डू बन गया तो जब लड्डू पतेल परफेक्ट है और इसमें देखिए सारे मसाले पढ़ गए लैसुने सुन कि इतनी अच्छी महक आ रही है कि क्या बताओं मैं आप लोग बहुत दूर चलिए तो आप हम बाटी के स्टार्टिक करते हैं यह देखिए यह बाटी के लिए हम देखिए ऐसे ही छोड़ छो कटोरी स्टाइलिस को कटोरी बना देंगे तो असल में हम लोग हमेशा कंडे पे बनाते हैं लेकिन इधर चार-चार दिनों से बारिस बहुत हो रही है तो जो बजार में कंडा लेने मैंने भेजा था तो कंडे गीले हैं तो आप देखिए हम कैसे बनाते हैं अगर बन जाता है कुकर में या किसी चीज में तो ठीक है नहीं तो फिर मैं इसका पराठा बना दूगी इसके पराठा भी बहुत अच्छे वह जॉन पूर साइट पराठा ही बनता है जैसे हम लोग दाल बरे बनाते हैं तो इसी चोखा से खाते हैं यह देखिए इसको ऐससे दबा दिया है इसको बनाते हैं तो इससे हम सब बनाते हैं तो देखे दोस्तों यह मेरा भी रखा हुआ है अब हम जा रहे हैं यह देखिए आप मेंकर इसमें सोस्ते बना के देखते हैं देखे दोस्तों कभी बनाया नहीं इसमें लेकिन आज बना के देखते हैं तो इसको पहले ग्रीस कर लेते हैं इसके बहुत को बनाए हमने कुकर में बनाया था और एक बार कडाही में बनाया था है यह कि हमारे बहुत को बच्चों को सब्छारा कंडे वाले पसंद आता है इसे इसए हम रख देंगे 12 हैं इसमें अब आप पहली बार इसने बना रहे हैं अगर ये मेरी योजना सक्सेज है तो आप सब लोग ऐसे ही बनाए तर ये बहुत जल्दी बन जाएंगे ये देखिए अब इसको गैस को जलाते हैं कि अब अब आप अब थोड़ा स्लो रखेंगे ज्यादा तेज नहीं रखेंगे और इसको पांच मिन्टर पलट के देख लेते हैं इसको फिर गोल कर देते हैं इससे धत देते हैं पांच मिन्ट इसको देखते हैं कि दिखें दोस्तों इसको हम ऐसे रखते पलटते रहें गी तो एक तरफ जल जाएगा यह देखिए हैं यह एक तरफ जलने ना पाया हो सकता कि बन जाए बन जाए तो मेरा आगे कहले रास्ता खुल जाएगा अब मैं हमेसा फिर ऐसे ही बनाऊंगी देखे तो फिर बन कर देते हैं और इसको धीमिया पर इधर रख देते हैं देखे इस पर और इस पर रखते हैं मैं आपको दिखाते हूं अगर ऐसे नहीं बनेगा अच्छा नहीं बन पाया मालू इसे बन जाएगा लेखे तो सुfon के जबालों वाला नागी आए बना रहिए ऑसे बना लेते है आप कभी बनाया है यह पर्था ठखि यह जरन पूर साइट बहूत बनाते हों लोग बाती नहीं ज्यादा बनाते यह देखिएए हमारे हां है एक दो लोग जोन पूर के तो सक्कु का पराठा उनका फेवरेट डिस है यह ज्यादा भल लीजिए अब इसको देखे मारे हलके हाथों से हलके हाथों से बहलेंगे क्योंकि भरा हुआ है ऐसे ही इसको बढ़ाएंगे पहले इतना बढ़ा होगे अब इसको हमारे हाथ से बहुत हीमे धीमे जिससे फटने न पाए जैसे आप डाल भरी पूरी बनाते है वह ऐसे ही इसको बनाईए मोटा ही बनता है अगर दा पतला नहीं बनाया जाता इसको बाएंगे अबर आप लोर से जाख लोगा इसको बाएंगे आप अब इसको बाएंगें आप इसको बार-बार देखना पड़ेगा जैसे बाटी मेरी जल न जाए बार-बार उलट-पलट के पकाएंगे देखिए बीच वाली पक गई है यह देखिए यह और सुन्दर बनी है यह देखिए देखिए मेरा एक्सपेरिमेंट बढ़िया हुआ यह देखिए यह मेरा फर्स्ट एक्सपेरिमेंट है कोकर से भी अच्छी बनी है आप लोग ऐसे बनाई है यह देखिए बीच वाली तो रेड़ी हो गई है इसको भी प्लट देते हैं इसको धीमिया पर फिर सहसे अब इसको जल जादा तेज आच पगाना चाहिए नहीं फूल जाता अभी खुब बढ़ा सा अब आप अब आप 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 पहले पाई तो बहुत फूल के खुब बढ़ा सा हो जाता है अब आप सब लोग खाई आके कद्दू की सब्जी बनी है कद्दू की सब्जी और यह पूड़ी फूल आया यह देखिए यह देखिए कैसे फूला यह देखिए कितना स्वादिष्ट बन के तया हुआ है ठीड़ लगा आपको देखिए बनाये आप भी तुरंत यह देखिए यह देखिए यह देखिए इसको घी से खाएं किसी चीज से खाएं अच्छा एक बात और भी और अगर आपको तेल नहीं लगाना है कि यह बच्सक्राइब कि देखें, नहीं नहीं खाते हैं ऊश्च के अप्रौदि भागया देखें, देखें हो आपको दिखाने के जिंअ, नहीं बच्वन, कि देखें, देखें,ud कि दिखिए चोखा मेरे त्याब रहा है गरम था इसलिए मैंने तब नहीं बनाया रहा यह बहुती स्वाजिश चोखा है आप सब लोग को कैसा लग रहा देखिए कि दिखिए चोखा मैसर से मैस कर लिजी मिठी सनी पीसी यह खड़ा खड़ा अच्छा लगता है तो देखिए हम सब पूरे में नमक नहीं मिलाएंगे जितना खाना है उतने नमक मिलाना है क्योंकि अभी खाने वाले लोग है नहीं तो जैसे अभी खाना है है कि गल्रे। दुखने वाल बहुता है क्योंकि बज़ी उतना खाना हुआईसमे ब्लाव जे क्छिए हमान लिजी होजेए जलावादा वीधा लिए सासर जड़ा है क्योंकि तो जैक्या थोड़ा सा कच्छा देल डाल देते हैं, थोड़ा सा, बाकी यह भी उसमें डालना है, जब फारे दाये गता, अभी उसको धक्ते रख देते हैं, तो यह चोखा है, यह देखिए, यह मिक्चो गया, अब इसको भी देख लेते हैं, यह भी बन गई है, हमारी बहुत अच्छी बन के त्याप भी है, अब देखिए, हम इसको दिखा रहे हैं, आपको यह थाली अलग रखते हैं, और यह गैस जो है, बंदन हो गई है, थोड़ा सा, हाथ जल जाएगा, इसको ऐसे धीमे से, यह देखिए, यह देखिए, यह देखिए, बिल्कुल पक गई है, थोड़ा सा और खड़ी कर देते हैं, इसको, यह साइड में ऐसे, ऐसे करके, ऐसे पक जाएगी, यह सारी की सारी पग गई है, इस बाटी की पहचान होती है, अगर क्रेप हो रही है, तो समल लीजिए के बाटी बन गई, इसकी पहचान होती है, देखिए, बपांस बीन त्वर रखते हैं, तर आपको जिखादें, आपको दिखा देते, और बाप आप साब कर के दिखाद मेर क्ड south कए आप कप आप क्पैसा को कर दो कि आप कर दो करें दो करेंगा है फड़ाय. अच्ड़ा हाग. क्हुटा अच्ज़ार. यह मेंहुटाइंग. क्षेंगा. मैंपत्य।. क्षेंगा. का तो फ़्लबा हाग. कि दोस्तों यह देखिए सब पक गई किती सुन्दर पकी है जो नहीं पकी वो इधर रख देते हैं सारी की सारी पक गई है मेरा एक्सपेरिमेंट बहुत अच्छा रहा है आप सब लोग आईए खाईए यह देखिए अब इसको थोड़ा साम ढख देते हैं यह वाली दो चार रह गई यह इधर से पर जाएंगी अब देखिए यह यह देखे मैंने घी लिया हुआ यह गी है देखिए यह गी है अब इसमें हम इन बातलों को डाल देंगे सब बात है यह में पड़ जाएंगी अब इसे डिप कर दीचे कि अब आप हरा मिर्चा दे देते हैं अब हेड़ा क्यों जाएं, यह दिखे कि आपको मेरी देश हैं यह देखिए यह देखिए यह दिखन दोस्तों गलती हो गई हम से कि यह जो मिर्चे का अचार होता है इसका मसाला जरूर डालना चाहिए तो हमने ध्यान नहीं दिया इसलिए इसका मसाला नहीं पड़ा आगर आपके पास मिर्चा हो तो इसका मसाला जरूर डालिए इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो चोखा बाटी में जान आ जाती है इस से मिर् रखा है लेकिन मैं भूल कि मिस्स करने कोई अकेले में परिशा नहीं आ जाती यह देखिए यह लाल मिर्च है यह देखिए चलिए आपको भोग लगाईए और प्लीज अगर रिस्ट्री पसंद आई हो तो फिर मैं रिपीट करती हूं पूरा वीडियो देखिए और लाइक औ वीडियो के साथ लेजिए थेंक यूँ कर दो नए वीडियो के साथ लीजे थेंक यूँ